प्रतिवर्ग मीटर के हिसाफ से हम उसमें इनाकुलेट कर देंगे उस टैंक को खाली पानी भरे हुए और उसमें पोसक्तत मिलाए हुए पानी के टैंक में एजोला का कल्चर कर देते हैं यह एजोला का कल्चर आपके निकरतम किसी भी कृस्विज्ञान केंद में मिल सकता है या क्रसिसे अधारित किसी भी सिच्छन संस्थान वहां भी मिल सकता है हमारे संस्थान में से भी आप संपर्क कर सकते हैं इसको भरने के बाद में 10-15 दिन में पूरा एक पतली सी एक चटा की तरह तैयार हो जाए तो इसमें से हर एक वर्ग मिल्टर से करीब 200 ग्राम एजोला ताजा एजोला और एक साफ पानी के अंदर हम उसको निकाल करके और पानी से अच्छी तरीके से धो लेते हैं धोने की इसलिए जरुगत परती है चूंकि यह जड़े हैं इसमें कुछ अबर और मिट्टी डाली गई है तो उसकी भी थोड़ी इसमेल आ जाती है दुर्गंद कभी-कभी पसु उसको फिर चाह से नहीं खाते हैं तो इसको अच्छे से धोले ने के बाद में फिर अपने पसुओं को हम चाहे दाने के साथ में या इसको सीधे सीधे चूंकि अगर पहली बार हम पसुओं को खिला रहे हैं तो थोड़ा खाने में उनको इच्छा अच्छी नहीं रहती है तो उनको अच्छी तरीके से खा लें ऐसी इसके लिए हम दाने के साथ इसको मिला देते हैं और दाने के साथ मिलाने के बाद में उनके सामने अगर रखेंगे तो वो इस टैंक को रख रखाओ के लिए कुछ ध्यान हमको ध्यान रखना चाहिए पहली बात तो टैंक को जो है हम छायादार जगा में रखें बनाएं और वहां पे पस्मों जो भी कचला होता है वो इकठा नहीं होने दें आसपास उसके जो गंदगी होने से फिर कीटाओं के होने क की संभावना रहती है तो वह नहीं रहने दें पानी चेक करते रहें एजोला की जो ब्रद्धी है वह जो हमारा वायूमंडल का जो तापमान है बीस से तीस डिगरी सेंटीगेट का जब होता है और जो वायू की नमी है वह करीब 85-90 प्रसत जब होती है उस इस्तिति में इनको हम प्रत्वर्ग मीटर के हिसाब से निमित रूप से डालते रहते हैं तो इसका करेंगे तो अच्छी हमको बढ़वार मिलेगी उसके लबाब हम अगरे टैंक की देख भाल करने के लिए क्या है कि दो तीन चीजों का बहुत ध्यान रखने के ज़रूरत है पहली बात जब भी हम इसमें डालते हैं जोला वगएरा और उसके करीब हर दस तिन के बाद में पचीज से तीस प्रस्तत इसका पानी हमको बदल देना चाहिए इस पानी को हमको कहीं फेकना नहीं चाहिए क्योंकि पानी है इसमें गोबर और दूसी चीजे इसमें मिली हुई है तो जो अंदर का कच्ड़ा है जो मिट्टी वगर हमने मिलाई थी एक किलो मिट्टी प्रति वर्ग मीटर है के हिसाब से उस मटेरिल को निकाल करके और इसको भी हमको इधार दर नहीं फेकना है अपने कहीं पाउधे हैं उस पे हमको डाल देना है